देश की राजधानी Delhi के कैंट इलाके में स्थित शमशान घाट में नौ साल की मासूम के साथ रेप और हत्या जैसे जघन्य अपराध को अंजाम दिया गया। इस घटना के हुए कई दिन बीत चुके हैं, लेकिन परिजनों को अब भी इंसाफ का इंतजार है। इस वारदात के दूसरे दिन कई लोगों ने मासूम के परिजनों की आंखों के आंसू पोंछने तो आए, लेकिन मामला अब भी वहीं का वहीं है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के बाद अब Delhi प्रदेश कांग्रेस के उपाध्यक्ष जयकिशन की अगुवाई में कांग्रेस कार्यकर्ता मासूम के लिए इंसाफ की मांग कर रहे हैं। इसी के तहत कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने Delhi के सुल्तानपुरी की सड़कों और गलियों से कैंडल मार्च निकाला। इस दौरान केजरीवाल सरकार के साथ मोदी सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई।
एक बार फिर हिंदुस्तान मासूम बच्ची की नर्मल हत्या बलात्कार के बाद बगैर माँ बाप की उपस्थिति के उनको दाग में शामिल नहीं किया गया, जिंदा जला दिया गया। पहले हाथरस कांड में भी ऐसा किया गया था, अब फिर ये नांगल पुराना गांव है नांगल देवत, उसमें नौ साल की बच्ची को, जबकि दलित की बेटी थी और कूड़ा बुन करके गुजारा करता था, उसकी नौ साल की बेटी के साथ बलात्कार करके उसको जिंदा जला दिया गया। उसका बगैर पोस्टमार्टम की कोई दफा भी नहीं लगाई गई, उसके माँ बाप को बताया भी नहीं गया।
दरअसल बीते रविवार को Delhi के कैंट इलाके में स्थित शमशान घाट के नांगल में नौ साल की बच्ची की संदिग्ध हालत में मौत हो गई थी और शमशान घाट में परिजनों की इजाजत के बिना पुलिस वालों ने अंतिम संस्कार कर दिया था, जिसके बाद मृतका की परिजनों ने स्थानीय लोगों के साथ मिलकर जलती चिता पर पानी डालकर बुझा दिया था। इस मामले में Delhi police शक के घेरे में भी नजर आई है। फिलहाल इस मामले को लेकर मौत की असली वजह का खुलासा नहीं हो पाई है। साथ ही वारदात के बाद परिजनों को भी अब इंसाफ का इंतजार है। ऐसे ही ताज़ा तरीन खबरों से जुड़े रहने और उसके अपडेट जानने के लिए जुड़े रहें आप अपने Rajpath TV channel से। साथ ही Rajpath TV channel को सब्सक्राइब करें और बगल वाली घंटी को भी बजाएं। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। साथ ही याद रहे, दो गज की दूरी, मास्क है ज़रूरी।